Hello everyone, welcome back to another video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे hemostasis टॉपिक के बारे में। तो basically hemostasis simply means stoppage of bleeding. Suppose here is your blood vessel, okay. Blood vessel is what? Arteries हो गया आपका, वेन्स हो गया, कैपिलरीज हो गई, है ना। वहाँ पे किसी तरह का पंचर हो गया और ब्लड सराउंडिंग में लीक आउट करने लगा, ठीक है। ब्लड लीक आउट कर रहा है और वहाँ पे एक सॉलिड clot बन जाता है अच्छे से, जो कि इस bleeding को रोक देता है। This process is all about hemostasis, ठीक है। इस चीज़ को हम hemostasis बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो before we really go into detail of hemostasis, I just want to explain you something which is called how blood kept flowing in a liquid state. Blood जो हमारी ब्लड वेसल के अंदर लिक्विड स्टेट में बहता है वो किन किन कारणों की वजह से बहता है। अदरवाइज ऐसे तो हर जगह clot बनने लगेगा रैंडमली, है ना। तो अगर ये स्मूथ प्रोसेस चल रहा है तो कैसे चल रहा है, ठीक है। तो उस चीज़ को समझने के लिए हमें चाहिए एक ब्लड वेसल, सपोज वेन या आर्टरी कुछ भी। वहाँ पे होती है हमारी एंडोथेलियल सेल्स। कोई भी वास्कुलर जो लाइन होती है वो एंडोथेलियल सेल से लाइन होती है। लाइन मतलब ऐसे इस तरह से एंडोथेलियल सेल प्रेजेंट होती है और यहाँ पे आपका ब्लड सेल्स विद प्लाज्मा यानी कि ब्लड आपका फ्लो होता रहता है, ठीक है। यहाँ पे आपका कोलेजन एंड स्मूथ मसल रहता है आउटसाइड द वेन्स, बाहरी लेयर में, ठीक है। तो एंडोथेलियल सेल्स का जो सरफेस रहता है, सरफेस रहता है वो नॉन रिएक्टिव रहता है। वो इंश्योर करता है स्मूथ ब्लड फ्लो को कि स्मूथली चलती रहे, रैंडमली चीज़ें चिपके ना या फिर रैंडमली चीज़ें इकट्ठी ना हो जाए, गड्ढे वड्ढे नहीं है वहाँ पे ऐसे, है ना। तो उस चीज़ के लिए एक पॉइंट है यहाँ पे, non reactive surface smooth blood flow के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ है, एंडोथेलियल सेल के अंदर एक तरह के ग्रेन्यूल्स या बॉडीज होती है जिसे हम बोलते हैं डब्ल्यू बी बॉडीज, यानी कि वेवल पैलेड बॉडीज, ओके। इसके अंदर हमारे एक कंपाउंड होता है जिसे हम बोलते हैं वॉन विलेब्रांड फैक्टर, ठीक है। ये क्या करता है, ये प्लेटलेट को अपने साथ चिपकाता है, ठीक है, प्लेटलेट को चिपकाता है जिसे हम बोलते हैं प्लेटलेट अडेशन या अडेहन भी बोलते हैं कुछ लोग, ठीक है। तो ये तब बाहर निकलता है जब वो डैमेज होगी, क्योंकि ये एक बॉडीज के अंदर रहता है, ठीक है, या फिर ब्लड में इनएक्टिव फॉर्म में भी फ्लो करता है, but until unless there is injury, है ना, तब तक वो चीज़ बाहर नहीं आती है, ठीक है। तीसरी चीज़ है हमारी एंटी प्लेटलेट एक्टिविटी, ठीक है। अब एंटी प्लेटलेट एक्टिविटी क्या होती है एंडोथेलियल सेल के अंदर? एंडोथेलियल एडीपीजेज होते हैं, ठीक है। तो एडीपी क्या करता है, एडीपी प्लेटलेट को एक्टिवेट करता है और एग्रीगेट कराता है। एग्रीगेट का मतलब होता है प्लेटलेट आपस में चिपक रही हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ को बोलते हैं हम एग्रीगेशन। इसको रोकता है और प्लेटलेट एक्टिवेट ना हो जाए इसको रोकता है, ठीक है। क्या चीज़? एडीपेजेस रोकता है, क्योंकि ये डिग्रेड कर देता है एडीपी को, जो कि इन चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। दूसरा एक कंपाउंड होता है प्रोस्टासाइक्लिन या फिर पीजीआई टू बोलते हैं जिसे, ये भी सेम काम करता है, प्लेटलेट को एग्रीगेशन से रोकता है, यानी कि आपस में प्लेटलेट नहीं चिपकेगी। ये दो कंपाउंड हैं जो कि एंडोथीलियल सेल रिलीज करती रहती है इन द सर्कुलेशन, ताकि नियर बाई यहाँ पे ऐसे कई प्लेटलेट चिपकने ना लगे। फोर्थ है उसका एंटीकोगुलेंट प्रॉपर्टी, ठीक है। तो there is compound which is expressed on endothelial cells called heparan sulphate. वो एंटी थ्रोम्बिन थर्ड के साथ मिलकर आपका जो सिराइन प्रोटीएजेस है, यानी कि एक्टिव फैक्टर के कंपाउंड है, जैसे एक्टिवेटेड फैक्टर 11 हो गया, 9 हो गया, थ्रोम्बिन हो गया, इस तरह के कंपाउंड अगर उसे मिलेंगे तो वो उनको डिग्रेड कर देगा या उनको ब्रेक कर देगा, ठीक है, उस चीज़ को न्यूट्रलाइज कर देगा। और उसी तरह थ्रोम्बोमॉड्यूलिन एक कंपाउंड है जो कि एक्सप्रेस होता है एंडोथीलियल सेल पे, वो क्या कर देता है, मॉड्यूलेट कर देता है थ्रोम्बिन का फंक्शन। मॉड्यूलेट मतलब मॉडिफाई कर देता है थ्रोम्बिन का फंक्शन। वो ये क्या करता है, प्रोटीन सी एस को एक्टिवेट कर देता है। ये दोनों जब मिल जाते हैं, प्रोटीन सी एस क्या करता है, वो फैक्टर 8 और 5 को डिनेचर कर देता है या डिग्रेड कर देता है या डीएक्टिवेट कर देता है, ठीक है। तो these are basically surface marker and compound release by endothelial cells which kept और help in keeping blood flowing in liquid state, ठीक है। फाइब्रिनोलिटिक एक्टिविटी है, सपोज कहीं पे माइनर क्लॉट बना तो उसे हटाने के लिए भी एंडोथीलियल सेल के पास, हेल्दी एंडोथीलियल सेल के पास प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होता है, ठीक है। टीपीए बोलते हैं, टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, जो कि प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट करता है, जो कि fibrin जो सॉलिड होता है हमारा उसको तोड़ के fibrin डिग्रेडेशन प्रोडक्ट या फिर डी डाइमर वगैरह बनाता है, ठीक है। तो हर तरह का मैकेनिज्म है, मतलब प्लेटलेट भी नहीं आनी चाहिए तो प्राइमरी platelet plug कैसे बनेगा, ठीक है। एंटी coagulation भी हो रहा है यहाँ पे, मतलब जो कंपाउंड clotting factors है वो अगर आपस में कुछ करना चाहें तो वो भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अगर बन भी गया बाई चांस तो भी हटाने के लिए उसके पास सामान है हमारी एंडोथेलियल लाइनिंग के पास, ठीक है। तो ब्लड वेसल इसलिए हमारे ब्लड को लिक्विड स्टेट में फ्लो करवा पाती है। अब हम बात करते हैं, तो कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड लगा तो ज़रा वीडियो को रिवाइंड करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपको इतना ही याद रखना है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है कि लिक्विड स्टेट में ब्लड फ्लो हो रहा है तो एंडोथेलियल सेल्स का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। अदरवाइज रैंडम क्लॉट फॉर्मेशन होने लगता अगर ये रेगुलेटरी सिस्टम ना होता। और ये जो बात हो रही है ना, ये हेल्दी एंडोथेलियल सेल की हो रही है, कहीं पे bleeding का अकेजन है, यहाँ पे मान लो लीक आउट हो रहा है तो ये चीज़ फॉलो नहीं होगी, ठीक है।
अब सपोज आते हैं हमारे टॉपिक जो कि है hemostasis पे, ठीक है। ये थ्री स्टेप प्रोसीजर होता है। इसमें आता है प्राइमरी hemostasis, सेकेंडरी hemostasis और फिब्रिनोलिसिस। प्राइमरी hemostasis में क्या इंक्लूड करते हैं हम? लोकल वेजो कॉन्ट्रिक्शन, कॉन्स्ट्रिक्शन, ठीक है। तो सपोज ब्लड वेसल है आपका, वहाँ पे इंजरी हो गया और ब्लड लीक आउट कर रहा है इस तरह से, ठीक है। तो जो होलो ऑर्गन की वॉल्स होती है सबको पता है वो स्मूथ मसल से लाइन होती है, तो दिस गोज लाइक दिस, है ना, वो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रेक्शन करेगी, वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन करेगी, ठीक है। तो to reduce the blow blood flow to injury side, ज़्यादा ब्लड आएगा नहीं तो ज़्यादा लीक भी नहीं करेगा, है ना। दूसरा यहाँ पे है platelet plug formation, तो this is called primary haemostasis. Platelet plug formation क्या होता है मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, ये हेडिंग है एक तरह से ना, आप इसे समझते जाइए। सेकेंडरी hemostasis और clotting ऑफ प्लाज्मा, जो मेन जिसमें रोल आता है आपका एक्सट्रिंसिक पाथवे का और इंट्रिंसिक पाथवे का, ठीक है। तो उस चीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे, जिसे बोलते हैं हम सेकेंडरी hemostasis और प्लाज्मा clotting, ठीक है, जिसमें fibrin बनता है, बेसिकली सॉलिड क्लॉट बनता है। और थर्ड टॉपिक है हमारा फिब्रिनोलिसिस, यानी कि जो fibrin बना अब वो थोड़ा तो with in the blood vessel होगा ना, ऐसे होगा ना ऐसे, तो ये वाले पार्ट को रिमूव भी तो करना है ताकि स्मूथ फ्लो फिर से इंश्योर हो सके, तो इस चीज़ को बोलते हैं फिब्रिनोलिसिस, ये भी हमें डिस्कस करना है। तो ये तीन टॉपिक हम hemostasis के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। So let's begin one by one. तो प्राइमरी hemostasis के अंदर दो चीज़ें बताई थी, वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन, ठीक है, सपोज इंजरी हुई, ब्लड यहाँ पे लीक आउट करेगा, ठीक है, तो हमारा जो स्मूथ मसल है वो वेजो कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा, है ना, यानी कि नैरो कर देगा आपका जो लाइन है, ताकि ब्लड फ्लो कम जाए। यहाँ पे स्ट्रेट है, यहाँ पे वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन हो गया in order to prevent blood loss, okay. Secondary होता है platelet plug formation. तो बेसिकली जहाँ पे bleeding हो रही है वहाँ पे एक प्लग बनाना है, है ना, प्लग कर देना है इसे। प्लेटलेट का प्लेटलेट का प्लग होता है ना, वो थोड़ा लूज होता है, उससे ब्लड ऊज करता है, है ना, फ्लो नहीं करता, ऊज करता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, एंडोथेलियल सेल ऑब्वियसली डीनेचर हो जाती है, जिससे वॉन विलेब्रांड फैक्टर बाहर आ जाता है। वो सिंपली क्या करता है, प्लेटलेट को, ये अनएक्टिवेटेड प्लेटलेट है, उसको आपस में चिपका लेता है विद कोलेजन जैसे ही दिखेगा, कोलेजन नीचे रहता है, ठीक है। तो वॉन विलेब्रांड एक तरह से ग्लू की तरह काम कर रहा है, और ये जी पी वन बी क्या है, ये प्लेटलेट का ही रिसेप्टर है, तो अलग से नाम याद रखने की जरूरत नहीं है। ये समझ लो प्लेटलेट चिपक गई वॉन विलेब्रांड से, और नीचे क्या है, कोलेजन की प्रेजेंस में है ना, कोलेजन रहेगा एक्सपोज, तभी पता चलेगा कि एंडोथेलियल लाइनिंग डिरप्चर हो गई है और platelet plug को बनाना है, मतलब यहाँ पे भरना है पूरा, ठीक है। तो ये सब प्रोसेस हो रहा होता है, तो प्लेटलेट क्या होती है, एक्टिवेट होने लगती है और एग्रीगेशन होने लगता है। एग्रीगेशन मीन्स प्लेटलेट का आपस में चिपकना, ठीक है, आपस में चिपकना प्लेटलेट का। यहाँ पे तो सरफेस से तो चिपकी है, कोलेजन एक्सपोज हो गया ना, तो वहाँ पे तो platelet plug बन ही रहा है, यानी कि वॉन विलेब्रांड से तो अटैच हो ही रही है, आपस में भी चिपकने लगी है, इसे बोलते हैं प्लेटलेट एग्रीगेशन, ठीक है। तो एग्रीगेशन होता है तो किस रिसेप्टर का इन्वॉल्वमेंट होता है, G P two B three A का। ये नाम कभी कभी इंपॉर्टेंट होते हैं, बट अभी के लिए मान लीजिए कि आपस में प्लेटलेट चिपक रही है तो बीच में क्या कंपाउंड लगता है, फाइब्रिनोजन लगता है। बीच में फाइब्रिनोजन जो हमारा प्लाज्मा में रहता ही है ऑब्वियसली, वो प्लेटलेट को चिपका देता है एक तरह से, वो भी ग्लू की तरह काम करता है, जो काम यहाँ पे वॉन विलेब्रांड फैक्टर कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हो गया प्लेटलेट एग्रीगेशन और एक्टिवेशन चल रहा है प्लेटलेट का, ठीक है। अभी यहाँ पे प्लेटलेट एक्टिवेट है तो वो अपनी अपने ग्रैन्यूल्स रिलीज करने लगती है, जिसके अंदर और बी डब्ल्यू एफ रहता है, तो और जो प्लेटलेट बह के आ रही है वो भी यहाँ पे चिपकने लगती है, ठीक है। और फैक्टर फाइव और इलेवन रहता है, फाइब्रिनोजन रहता है, तो और ये इंटेंस हो जाता है, जो एग्रीगेशन प्रोसेस है वो इंटेंस हो जाता है। एडीपी भी रहता है, एडीपी बताया था मैंने कि क्या करता है, एग्रीगेशन का काम करता है या एक्टिवेशन का काम करता है, ठीक है। तो डेंस ग्रैन्यू, दो तरह के ग्रैन्यूल्स होते हैं प्लेटलेट में, अल्फा एंड डेंस ग्रैन्यूल्स, तो वो सारे वही सब कंपाउंड रिलीज करेंगे जो clotting mechanism या platelet plug formation में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो V W F within the Weibel Palade bodies of endothelial cell and in alpha granules of platelet, glue like रहता है ये मॉलिक्यूल, तो ये चिपकाने का काम करता है बेसिकली। तो यहाँ पे क्या है, सपोज यहाँ पे इंजरी हुई थी, यहीं से ब्लड लीक आउट हो रहा था, अब कहाँ से लीक आउट हो पाएगा, बहुत थोड़ा थोड़ा जा पाएगा, ठीक है। अभी इतना समझ आया, platelet plug फॉर्म हो गया और वेजो कॉन्ट्रेक्शन हो गया, इससे हमारा थोड़ा प्राइमरी hemostasis हो गया है, यानी कि वीक प्लग बन गया है, ठीक है। अभी बात करते हैं हम एक्चुअली में क्या हो रहा है। नाउ बात करते हैं सेकेंडरी hemostasis की, ठीक है। प्राइमरी hemostasis में बेसिकली क्या हुआ, platelet plug फॉर्म हो गया। अभी ऐसा fibrin वाला कैसे बनेगा, मतलब जो सॉलिड clot होता है वो कैसे बनेगा, ठीक है, तो वो हमें समझना है। तो उसके लिए कुछ clot factors होते हैं हमारे शरीर के अंदर, यूजुअली ये लीवर प्रोड्यूस करता है, बट कुछ कुछ बोन से भी आते हैं, कुछ कुछ प्लेटलेट से भी रिलीज होते हैं, ठीक है। तो ये सारे clot factors हैं, इनके नाम आपको याद रखने चाहिए। ट्रिक मैंने दे दी है, foolish people try climbing long slopes after Christmas, some people has fallen, ठीक है। तो some some people has fallen, ऐसे करके आपको याद भी रखना है ये चीज़। ये तेरह होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनका हम यूज़ करेंगे इन द फर्दर लर्निंग, ठीक है। तो सेकेंडरी hemostasis के बारे में पढ़ते हैं।
तो प्राइमरी hemostasis का बेसिक ओवरव्यू ले लेते हैं। वास्कुलर एंडोथेलियम इंजरी हुई, वेजोकॉन्स्ट्रिक्शन हुआ, वॉन विलेब्रांड फैक्टर ने प्लेटलेट को अपने से चिपकाया, फिर प्लेटलेट एग्रीगेशन हुआ, देन platelet plug formation हो गया। तो अब बात करते हैं सेकेंडरी hemostasis का, ठीक है। तो उसमें आता है इंट्रिंसिक पाथवे, एक्सट्रिंसिक पाथवे। सबसे पहले मैं आपको बेसिक बता देता हूँ इनका नाम कैसे पड़ा, ठीक है। क्या मतलब ब्लड के अंदर clot, मतलब बॉडी के अंदर clotting हो रही है तो उसे इंट्रिंसिक पाथवे कराएगा या एक्सट्रिंसिक पाथवे कराएगा, क्या हो रहा है, मतलब what does it mean simply. तो देयर वाज सर्टेन साइंटिस्ट है ना, उन्होंने बहुत ही साफ सुथरी सी एक ग्लास ट्यूब ली, नॉर्मल ट्यूब ली, जो कि बहुत ही क्लीन थी, ठीक है। उसमें वेन से ब्लड निकाल के डाल दिया, ठीक है, बट फिर भी ब्लड थोड़ी देर में clot हो गया। तो उन्होंने कहा देयर इज समथिंग इंट्रिंसिक, यानी कि something within the blood which is responsible for clotting, ठीक है। तो इस तरह से नाम पड़ गया, इंट्रिंसिक पाथवे इन्वॉल्व है, ठीक है। बट कुछ साइंटिस्ट हैं, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो चूहे होते हैं हमारे, ठीक है, चूहे, सॉरी फॉर माय ड्राइंग, ठीक है, चूहे होते हैं, उनके ब्रेन में जूस होता है, juice basically tissue, tissue factor या फिर टिश्यू फ्लूइड बोलते हैं। तो सपोज एक चीज़ आई साइट्रेट्स, है ना, उन्होंने क्या किया, कैल्शियम को एब्जॉर्ब कर लिया, तो blood clot होना रुक गया, ठीक है। साइट्रेट्स यानी कि सोडियम साइट्रेट टाइप के कंपाउंड उन्होंने डाल के देखे इसमें, तो अब उन्होंने सीख लिया कि ब्लड बाहर निकालेंगे और हम रोक सकते हैं उसे clot होने से। अभी blood clot नहीं हो रहा था, तो जब इस टिश्यू जूस को डाला, यानी कि टिश्यू फैक्टर को डाला फ्रॉम द माउस के ब्रेन से, जो कि फॉस्फोलिपिड और टिश्यू फैक्टर मेनली उसका कंपोजिशन रहता है, ठीक है, तो ब्लड फिर से clot हो गया, तो ब्लड फिर से उसमें clot बन गया। तो साइंटिस्ट ने कहा there is something also extrinsic, यानी कि बाहर से भी कुछ ऐसा है जो कि ब्लड को clot करवा रहा है। इंट्रिंसिक तो बता दिया, फिर साइट्रेट्स आए, citrates are the compound which absorbs the calcium from the blood, और कैल्शियम के clotting होनी नहीं थी, तो उन्होंने रोकना भी सीख लिया, बट बाहर से भी कुछ ऐसा डाला जो कि clotting करवा दे रहा था, जो कि था टिश्यू फैक्टर, है ना, थ्रोम्बोप्लास्टिन वगैरह, ठीक है। तो उससे नाम पड़ा इसका एक्सट्रिंसिक पाथवे, मतलब एक्सट्रिंसिक आउटसाइड द ब्लड कुछ है ऐसा, ठीक है। तो इस तरह से ये दोनों नाम पड़े। नाउ वी नो ये दोनों मेथड या ये दोनों पाथवेज बॉडी के अंदर ही चलते हैं और बाहर रिएजेंट की मदद से चलते हैं, ठीक है। तो अब हम इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अब हम बात करते हैं बेसिकली सेकेंडरी hemostasis में क्या चल रहा है, extrinsic pathway, intrinsic pathway, common pathway, है ना। तो बेसिकली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक्टिवेशन किससे होता है, एंडोथेलियल डैमेज हुई, कोलेजन एक्सपोजर हुआ, याद है कोलेजन एक्सपोज हो गया था जब एंडोथेलियल यहाँ से डैमेज हो गई थी और यहाँ पे वॉन विलेब्रांड ने प्लेटलेट को पकड़ लिया था, ठीक है। कॉन्टैक्ट एक्टिवेशन हुआ। तो basically these are contact factors, ठीक है। तो किसी भी आउटसाइड चीज़ का कॉन्टैक्ट अगर होगा तो this get activated, intrinsic pathway, है ना। वो क्या रहा है यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगा, इसे वाटरफॉल मेथड बोलते हैं, वाटरफॉल मेथड, ठीक है, ठीक है, या डाउनस्ट्रीम Cascade भी बोलते हैं। तो बेसिकली ये एक दूसरे को एक्टिवेट करते हैं, ये सिराइन प्रोटीएजेस होते हैं, ठीक है, एक दूसरे का बॉन्ड तोड़ के उसे एक्टिवेट करता है, दूसरा तीसरे का, इस तरह से चीज़ें चलती रहती है, ठीक है। एक्सट्रिंसिक पाथवे कैसे एक्टिवेट होता है, वो एक्टिवेट होता है टिश्यू जूस से। जब डैमेज होगा, इंजरी होगी, तो ऑब्वियसली टिश्यू है उससे टिश्यू जूस निकलेगा, यानी कि टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन निकलेगा, टिश्यू फैक्टर निकलेगा बेसिकली, है ना। तो उसे हम बोलते हैं factor number three due to damage to endothelial tissue, ठीक है। वो फैक्टर सेवन के साथ मिलकर टेन को एक्टिवेट करेगा। ये बात आ जाती है फिर कॉमन पाथवे में। तो कॉमन पाथवे बेसिकली दोनों सीरीज चलती है, इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक दोनों ले आती है कॉमन में, ठीक है। तो अभी क्या है, फैक्टर नंबर टेन फाइव की प्रेजेंस में और कैल्शियम की प्रेजेंस में विद फॉस्फोलिपिड जो कि प्लेटलेट सरफेस है ही, उसकी प्रेजेंस में टू को एक्टिवेट करता है, जो कि है थ्रोम्बिन बनता है इसे, है ना, प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होता है। अभी थ्रोम्बिन इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, ठीक है। थ्रोम्बिन क्या करता है, जो फाइब्रिनोजन है जो कि प्लाज्मा है, प्लाज्मा प्रोटीन है बेसिकली फाइब्रिनोजन, तो सॉल्युबल स्टेट में रहता है, उसे इनसॉल्युबल fibrin में कन्वर्ट कर देता है, जो कि ये fibrin थ्रेड्स बोलते हैं, ठीक है। इनसॉल्युबल fibrin में कन्वर्ट कर देता है थ्रोम्बिन, ठीक है। और वो वही थ्रोम्बिन फैक्टर थर्टीन को थर्टीन ए में कन्वर्ट करता है, जो कि इस चीज़ को क्रॉस लिंकिंग में हेल्प करता है, तो सॉलिड clot या कॉम्पैक्ट clot बनाने में और मदद करता है, ठीक है, स्टेबल fibrin clot बनाने में फैक्टर थर्टीन, इसलिए इसे स्टेबलाइजिंग फैक्टर भी बोलते हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट फैक्टर होंगे वो मैं बता दूंगा, बट सीरीज आपको याद करना पड़ेगा, जिसका मैं आगे लिंक दे रहा हूँ किस तरह से, ठीक है। अब वो बात करते हैं जो कि आपको याद रखनी है, जो कि एग्जाम में पूछी जाती है बेसिकली, ठीक है। तो एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम, ठीक है, ये टेस्ट होता है लैब में। एक होता है प्रोथ्रोम्बिन टाइम, ठीक है, ये टेस्ट होता है। तो जो एक्सट्रिंसिक पाथवे को डील करता है वो है प्रोथ्रोम्बिन टाइम। इसमें कौन सा है, thromboplastin factor number three, factor number seven, ये दो इन्वॉल्व है, ठीक है। ये दो इसे एक्टिवेट करेगा, दोनों ये टेन को एक्टिवेट करके कॉमन पाथवे, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे क्या है, ट्वेल्थ, यहाँ पे कॉन्टैक्ट एक्टिवेशन होगा, ट्वेल्थ से इलेवन, फिर नाइन, फिर एट, फिर टेन।
ठीक है। 10 से 5 की प्रेजेंस में 2 एक्टिवेट होगा, 2 से फिर 1 और स्टेबल क्लॉट बनेगा, कॉमन पाथवे। आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि मतलब कौन किसे कौन एक्टिवेट कर रहा है, ये कभी भी काम नहीं आने वाला। तो अब मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, ठीक है। 11 की डेफिशिएंसी आपको देगी hemophilia सी, ठीक है। 8 की डेफिशिएंसी देगी आपको hemophilia ए। ये these are bleeding disorder, अगर इनमें से कुछ भी गायब है तो ऑब्वियसली ये चैनल ब्लॉक हो जाएगा ना, तो bleeding होती रहेगी, clotting mechanism पूरा नहीं हो पाएगा। 9 की कमी है तो hemophilia बी, ठीक है। These are haemophilias which is important, ठीक है। तो ये चैनल में से अगर कुछ गायब होता है तो ऑब्वियसली उनका bleeding रोकना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है, क्योंकि इंट्रिंसिक पाथवे तो स्टॉप स्टार्ट ही होगा, तो सारा डिपेंड आ जाता है इस पे, जो कि कभी काम करता है कभी नहीं करता, ठीक है, क्योंकि टिश्यू फ्लूइड की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, बट शार्प कट में उतना टिश्यू फ्लूइड नहीं निकलता ना, ट्रेन के नीचे आ जाओगे तो टिश्यू जूस ज़्यादा निकलेगा, ठीक है, बट अगर स्लिट निडल से काटा है, वो ब्लेड से काटा है शार्प, तो कहाँ टिश्यू कटता है, वेन कटेगी ना, जो कि पूरा मतलब ब्लड फ्लो फेंकेगी बहुत ज़ोर से, टिश्यू जूस निकला ही नहीं तो एक्सट्रिंसिक कहाँ रोल करेगा उसमें, फिर उसमें तो इंट्रिंसिक पे डिपेंड है, और hemophilia है मतलब इनमें से किसी भी फैक्टर की डिफिशियंसी है तो प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। और ये करता है आपका एक्सट्रिंसिक पाथवे, इसमें क्या है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम टेस्ट का नाम है, ठीक है। और ये आपका कॉमन पाथवे है जो कि एंड में स्टेबल fibrin clot आपका बन जाता है, जिससे ब्लड वेसल जहाँ से ब्लड लीक हो रहा है वो रिपेयर हो जाता है। Now suppose bleeding stops, है ना, ब्लड वेसल से लीक आउट हो रहा था तो यहाँ पे इस तरह से बन गया। अब इस चीज़ को रिमूव करना भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, ये बना अंदर, बाहर थोड़ा कम बना, अंदर ज़्यादा बना, इस तरह से रिपेयर तो हो गया बट ये डिसलॉज हो गया और इस तरह से ब्लड में फ्लो होने लगा। और यहाँ पे सपोज हार्ट की कोई नैरो सी ब्लड वेसल है, उसमें जाके ये अटक गया, यहाँ पे ब्लड फ्लो रुक गया तो हार्ट ब्लॉक होने का चांस है, ठीक है, जिससे हार्ट अटैक आने के भी चांसेस हैं, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए भी हमारे पास होता है कंपाउंड प्लाज्मिनोजन, बताया था एंडोथेलियल रिलीज करती है सिंपली, यहाँ की सेल्स जो हेल्दी सेल्स है वो रिलीज करने लगी कि अब भाई काम हो गया, अब हटाओ, ठीक है। तो प्लाज्मिनोजन कन्वर्ट हो जाएगा प्लाज्मिन में, प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर्स के प्रेजेंस में, ठीक है, जो कि डिग्रेड करेगा जो स्ट्रॉन्ग fibrin था उसे डिसइंटीग्रेट करेगा और fibrin डिग्रेडेशन प्रोडक्ट या फिर डी डाइमर में कन्वर्ट कर देगा, जिससे क्या होगा, रिकैनलाइजेशन हो जाएगा। तो this is about the blood clotting, ठीक है। आपको सेकेंडरी hemostasis में मेन चीज़ जो याद रखनी है वो रखनी है कि एक्टिवेशन के कॉज क्या हैं, जैसे कि इंट्रिंसिक कब एक्टिवेट हो रहा है, एक्सट्रिंसिक कब एक्टिवेट हो रहा है, और किस किस पाथवे में कौन कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व है, ठीक है। सीरियल एक्टिवेशन होता है, जो मैंने चार्ट दिया है वो सेकंड वाला, इजी टू रिमेंबर वाला, उसे आप याद कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और इम्पोर्टेंट चीज़ें मैंने बताई दी है। This is all about hemostasis. आपको पता चल गया कि platelet plug कैसे बनता है, coagulation या clotting ऑफ प्लाज्मा कैसे होती है, fibrin थ्रेड्स कैसे बनते हैं। So this is all about the clotting mechanism और hemostasis. So thanks for watching. कोई भी न्यू टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। आई होप ये आपको समझ में आया होगा।